और दोस्तों इस वक्त में मैं यहाँ पर मौजूद हूँ। एक बहुत अच्छा कार्यक्रम हम आपको कल दिखाने वाले हैं, यानी कि अभी तक आपने शहर का टैलेंट देखा, पर इस कार्यक्रम के माध्यम से आपको दिखाएंगे गांव का टैलेंट और साथ में यहाँ पर होने वाली भजन संध्या, यानी कि करीब 20 से 25 हज़ार लोगों का क्राउड रहेगा और बहुत अच्छा कार्यक्रम होने वाला है। और इस वक्त मैं मौजूद हूँ यहाँ पर ग्राम कुलैथ में और चलिए आपकी बात कराता हूँ जिला पंचायत सदस्य शिवराज सिंह यादव जी के यहाँ पर। और चलिए मैं आपकी बात कराता हूँ भैया से, कल क्या-क्या खास होने वाला है और सभी यानी कि करीब 25 से 30 गांव की यहाँ पर टीम आने वाली हैं और सभी ग्रामवासी आने वाले हैं और बहुत अच्छी भजन संध्या होने वाली है। और कार्यक्रम की जानकारी भैया से जानते हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं जिला पंचायत सदस्य शिवराज सिंह यादव जी। भैया आपको होली की बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं Gwalior Mela Mahotsav और डैन मीडिया की ओर से। कल का जो कार्यक्रम है, सब मैं भी गांव का भी मैंने भ्रमण किया, सभी लोगों में बहुत उत्साह है कल का कार्यक्रम देखने के लिए और कुछ लोग तैयारियां भी कर रहे हैं।
सबसे पहले तो मैं आपके माध्यम से सभी को होली की शुभकामनाएं देना चाहता हूं, सभी शहर और ग्रामीण वासियों को। मैं आपको बताना चाहता हूं कि होली एक ऐसा पर्व है जिसको हर समाज का व्यक्ति बहुत ही हर्षोल्लास के साथ मनाता है। मेरी व मेरे परिवार की सदैव से ही ये प्रयास भी रहा है, कोशिश भी रही है कि हम लोग ग्रामीणों के लिए खासकर कुछ ऐसे आयोजन करते रहें जिससे सभी का मेल जोल बना रहे, तालमेल बना रहे। जो नफ़रत की राजनीति लोग करते हैं उस नफ़रत की राजनीति से दूर होकर एक प्रेम भाव की गंगा बहाएं। और मैं ये भी आपके माध्यम से बताना चाहता हूँ कि कल का जो प्रोग्राम है उसमें ग्रामीण को, मतलब ग्रामीण जो लोग हैं उनको आगे ले जाने के लिए हमारे यहाँ लोकगीत होते हैं कन्हैया, उसका भी प्रोग्राम कराया जा रहा है। साथ ही साथ भजन संध्या भी कराई जा रही है और ग्रामीणों के लिए एक बाहर से कुछ गायक कलाकार आ रहे हैं, एक वो प्रोग्राम भी कराया जा रहा है। और सबसे महत्वपूर्ण, माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी द्वारा लाडली बहना योजना जो चलाई गई है उसके लिए विशाल रूप में महिलाएं एकत्रित होंगी और माननीय मुख्यमंत्री जी को धन्यवाद देंगी।
मेरा धन्यवाद सभा भी आप बोल सकते हैं, और मुख्य कलाकार इसमें मैंने सुना है भंवर सिंह खटाना जी आने वाले हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बोल सकते हैं। हाँ, राजस्थान से हैं, मुख्य कलाकार हैं, कुछ कलाकार Gwalior से भी हैं, तो बहुत सारा सब कुछ देखने को मिलेगा, बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत सारा कुछ देखने को मिलेगा। और अभी कुछ दिन पहले आपने Gwalior में पहली बार, यानी कि कह सकते हैं मध्य प्रदेश में बोल सकते हैं पहली बार बैलगाड़ी रेस जो हुई थी, बड़ा शानदार कार्यक्रम था वो भी।
जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि मेरी और मेरे परिवार की सदैव से ही ये प्रयास भी रहा है, कोशिश भी रही है कि मैं, क्योंकि मैं भी एक किसान का बेटा हूँ, मैंने उस दर्द को देखा है कि किसानों को क्या दर्द होता है, अपने बच्चों को वो कैसे शहर भेज पाते हैं या कैसे दौड़ लगवा पाते हैं, कैसे भर्तियाँ दिखा पाते हैं। तो बस ये सारी प्रतिभाओं को निखारने के लिए हम सबका प्रयास ये रहता है कि किसी भी आयोजन के द्वारा ग्रामीण जन बाहर निकल के आएँ और देश में अपना परचम लहराएँ।
देश में अपना परचम लहराएँ।
बिल्कुल।
तो दोस्तों ये थे मेरे साथ में जिला पंचायत सदस्य शिवराज सिंह यादव जी। तो कल आना ना भूलिएगा। अगर आप सोशल मीडिया के माध्यम से देख रहे हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब और डैन पर एक सौ अट्ठावन और जीटीपीएल पर 52 चैनल नंबर पर अगर आप देख रहे हैं और आप इसी गांव के निवासी हैं या फिर आसपास या तिगरा के आसपास के गांव के निवासी हैं या फिर खेरिया, कुलैथ और शंकरपुर, अगर यहाँ के आप निवासी हैं और प्रोग्राम देख रहे हैं तो कल आइएगा ज़रूर विथ फैमिली, यानी कि सब परिवार यहाँ पर कुलैथ में।